P Krishna Reddy कह रहे हैं can I choose digital network marketing as my niche? Krishna ji, अगर आपको लगता है तो आप इसमें अपना निश बनाकर आगे कार्य कर सकते हैं, there is no problem, it's a good niche. Yes. Okay, anonymous attendee है कोई, उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है, लेकिन वो कहते हैं कि गुड इवनिंग सर, मैं बिजनेस गूगल माई बिजनेस में अकाउंट बनाया है और उस पर हमारा नंबर जो है वो अंडर रिव्यू है, it is visible and has tried its best to correct it but it could not be done. 100% ये समय लेने वाला प्रोसीजर है। गूगल कभी-कभी दो-दो तीन-तीन महीने ले लेता है चेंजेस करने के लिए। गूगल का प्रोसेस स्लो है, समय लगता है। थोड़े-थोड़े समय के बाद, हफ्ते दो हफ्ते के बाद आप चेक करते रहिए, आज नहीं तो कल आपका नंबर वेरीफाई हो जाएगा। अगर कोई दिक्कत लगती है आपको तो आपको गूगल के सपोर्ट से ही बात करना पड़ेगा, क्योंकि उन्हीं के पास अथॉरिटी है उसे चेक करने की। ओके सर, नंद किशोर मौर्य जी कह रहे हैं कि सर यूट्यूब पर यदि कोई व्यक्ति मेरा वीडियो बार-बार देखता है तो क्या हमारे वॉच टाइम में बार-बार जुड़ेगा या एक ही बार? अगर कोई व्यक्ति आपका वीडियो बार-बार देखता है, अगर वो व्यक्ति आपकी ईमेल आईडी से नहीं देख रहा है, अपनी ईमेल आईडी से देख रहा है और उसका जो आईपी एड्रेस है वो अलग है, यानी कि उसका जो इंटरनेट यूज कर रहा है वो अलग है, तो वो बार-बार जुड़ता है। बात समझ में आ रही है? जैसे मेरा वीडियो है और मेरी ही ईमेल आईडी से बार-बार देखा जा रहा है, मेरे ही इंटरनेट से, मेरे ही घर में, तो वो नहीं गिना जाता। लेकिन कोई और मेरा वीडियो बार-बार देख रहा है तो फिर वो गिना जाता है। ये कैसे पता चला कि मेरे चैनल पर जो मैंने strangest secret of the world का वीडियो डाला है वो सारे स्टूडेंट्स बार-बार देखते हैं, तो वो उतनी बार गिना जाता है। ओके, ऐसा नहीं कि एक बार गिना जाता है, बार-बार गिना जाता है। यस। नंद किशोर मौर्य जी कह रहे हैं सर मैंने डिजिटल प्रगति नाम से डोमेन खरीद रखा है, डिजिटल प्रगति नाम से यूट्यूब चैनल बनाया है, क्या हमें इसका कहीं रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा? देखिए डिजिटल प्रगति, आ, अगर आपको लगता है कि ये आपका ब्रांड बनने वाला है आगे, तो आप इसका ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी digital azadi का करा लिया है, मतलब मैंने एप्लीकेशन कई महीने हो गए डाल दिया है, उसे आ, एक साल या डेढ़ साल लगता है, फिर आपको वो रजिस्टर्ड मार्क मिल जाता है, उसके ऊपर आप आर लिख सकते हो। लेकिन उसके लिए आपका लोगो फाइनल होना चाहिए, नाम फाइनल होना चाहिए, उसमें चेंज नहीं चलेगा। तो इफ यू आर कॉन्फिडेंट, आप किसी भी वकील या जो सीएस होते हैं, कंपनी सेक्रेटरीट होते हैं, उनमें से कोई लोग ट्रेडमार्क का काम करते हैं, उनसे ट्रेडमार्किंग करा सकते हैं। यस, बाकी तो कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता मुझे लगता है। शॉप एक्ट लाइसेंस और ट्रेडमार्क आप करा सकते हैं। रजनी कालरा जी कह रही है सर मोबाइल से वीडियो बनाते हैं और मोबाइल में ही सुनते हैं, परफेक्ट लगता है, बट वही वीडियो लैपटॉप में सुनते हैं तो काफी नॉइजी फील होता है, क्या सॉल्यूशन निकालें? <coughs> ओके, uh, देखना चाहिए, you have to use better equipment. Rajni Kalra ji, आप क्या इक्विपमेंट यूज कर रही हैं अभी मुझे पता नहीं है, लेकिन यूजुअली अगर आप हेडसेट, ये जो हम यूज करते हैं, ये हेडसेट अगर नॉइज और एको कैंसलेशन वाला मिल जाए आपको, तो आप वो यूज करके देखिए, अच्छा होता है। मैं पहले दिन से ये एप्पल वाले यूज करता हूं, ये करीबन आई थिंक 1800 या 2000 रुपए के हैं, और मैंने अपने सारे कोर्सेज इन्हीं हेडसेट पे रिकॉर्ड किए हुए हैं। ये वाला माइक, ऑडियो कार्ड, ये सब बहुत बाद में आया, लेकिन पहले मैं सिर्फ इसी पे काम करता था and I was getting very good results, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। तो कई बार ना ये ट्रायल और एरर करके देखना पड़ता है। हम मैं भी जब भी कोई नए माइक्स खरीदता हूँ या कोई नया टूल खरीदता हूँ तो मैं बहुत ट्रायल्स लेता हूँ। देखिए मैंने अभी ये वाले माइक खरीदे, ये आपने देखे होंगे, बहुत सारे लोग आजकल यूट्यूब पे ऐसे लगा कर करते हैं काम। तो मैंने ये वाले माइक्स लाए और फिर मैं आउटडोर के लिए अभी इनके ट्रायल्स ले रहा हूँ, कितना दूरी तक बात कर सकते हैं, कैसे। It's a trial and error game. आप ट्राई करते रहिए, बनाते रहिए, चेक करते रहिए, आपको पता चल जाएगा कि आ, कौन सा काम करना है, कौन सा आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। यस रजनी जी, एप्पल का हेडसेट जो है ये एंड्रॉयड फ़ोन पर भी काम करता है। एप्पल के ना दो हेडसेट्स आते हैं, एक में ऐसी पतली चपटी वाली पिन आती है, जो एप्पल का ये वाला जो होता है ना नीचे, ये थोड़ा चौड़ा होता है, इसके अंदर जाती है। और मैं जो यूज करता हूं एप्पल की, वो राउंड हेड वाली है, ये वाली। आई थिंक इसे three point five M M jack कहते हैं। ये आपको एप्पल में मिल जाता है, ये किसी भी फोन में लग जाता है। यस, गौतम शॉ कहते हैं कि वर्डप्रेस में ई कॉमर्स बनाना सेफ है क्या? डिजिटल दुनिया में 100% कुछ भी सेफ नहीं है। गूगल भी हैक हो जाता है, फेसबुक भी हैक हो जाता है, बड़ी से बड़ी बैंक्स भी हैक हो जाती है, वर्डप्रेस भी हैक हो जाता है। ओके, अब ई कॉमर्स किस लेवल का करना है वो आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा। जैसे आप कोई मेरे जैसा, जैसे कपड़े का बिजनेस है मेरा, तो मुझे नहीं डर लगता ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना वर्डप्रेस पे। ज्यादा से ज्यादा वो क्या कर लेगा हैकर, मेरे कस्टमर्स का नाम, नंबर, मोबाइल नंबर ये सब चोरी कर लेगा और क्या करेगा। तो वो तो आम भी अवेलेबल है। हाँ, अगर मेरी बैंक होती या मेरे पास लोगों का कॉन्फिडेंशियल डेटा होता तो मैं थोड़ा सा सोच समझ के काम करता। So you have to be very logical Gautam कि आप क्या काम करते हैं, आप किस तरह का डेटा हैंडल करते हैं और फिर उस डेटा को कितनी सिक्योरिटी की जरूरत है। So you have to do a little बीच वाला काम। ओके, भले आपका काम सिंपल है लेकिन आप अगर बहुत फिनिकी हैं कि नहीं मुझे तो एकदम सेफ रखना है, तो वेबसाइट को सेफ रखने के लिए बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है। Then you need development की टीम, you need plugins जो सिक्योर रखते हैं, और फिर बहुत सारा वो तामझाम बढ़ जाता है। ओके, तो मुझे पता नहीं है आप क्या काम करते हैं, इसलिए मैं ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं बता सकता, लेकिन just take a calculated call. Okay, या कविता जी कह रही है सर सेलिब्रिटी बनना है तो कैसे और क्या करना चाहिए? सेलिब्रिटी बनना है तो कोई भी एक काम अच्छे से कीजिए और ऐसा काम कीजिए जिससे लोगों को फर्क पड़े, लोगों को कुछ उसमें से मिले, आइदर एजुकेशन और entertainment, that you should be doing. Ashish Kumar कह रहे हैं इस karaoke channel on YouTube good niche because it's my passion but copyright is the problem in it. आपके सवाल में आपका जवाब है। आप यूट्यूब चैनल पर अपना कंटेंट डालिए, लोगों का कंटेंट अगर आप मॉडिफाई कर रहे हैं तो आज नहीं तो कल थोड़ा प्रॉब्लम आने की संभावना है आशीष जी। यस, एनोनिमस अटेंडी कह रहे सर यूट्यूब की चैनल अपने नाम से बना लूं अभी, बाद में चाहे तो नेम चेंज कर सकते हैं। जी हाँ कर सकते हैं। अब यहां पे थोड़ा सा रुक जाते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज के इस सेशन में मैं आपको बहुत सारी वैल्यू दे पाया, बहुत सारी नई नई चीजें सिखा पाया। अभी के लिए मुझे इजाजत दीजिए, साइन ऑफ कर रहा हूं। मैं हूं sandeep bhansali, digital azadi का रचयिता। निकल पड़ा हूं इस मिशन पर, हेल्प करना चाहता हूं कम से कम 10 लाख लोगों को। चाहता हूं कि आप सब मुझसे digital marketing सीखें, इसे इंप्लीमेंट करें और इस नॉलेज की मदद से अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए-नए सोर्सेस क्रिएट करें।